Hello friend, welcome to the channel Pharmacy Dictionary. Medicine review की सीरीज में आपका स्वागत है। इससे पहले कि मैं आज के प्रोडक्ट के बारे में बात करूं, उसके काम करने के तरीके, उसके कॉन्स्टिट्यूएंट के बारे में बात करना शुरू करूं, मेरा बस आपसे एक सवाल है। इस सवाल का जवाब ही आपके आज के वीडियो को समझने के लिए काफी ज्यादा मददगार साबित होगा। एक एग्जाम्पल लीजिए कि अगर आप एक अच्छा खासा बड़ा बहुत सुंदर सा प्यारा सा सपनों का घर बनाना चाहते हैं और घर को बनाने के लिए कई अलग-अलग चीजें चाहिए, उनमें से जो सबसे महत्वपूर्ण में से एक है वह है आपका सरिया यानी कि लोहे की छड़। मान लीजिए कि लोहे के छड़ की क्वालिटी अच्छी नहीं है, वो बहुत पतला है, बहुत कमजोर है और उसके ऊपर आप बिल्डिंग पे बिल्डिंग ताने जा रहे हैं, लंबा चौड़ा बिल्डिंग बनाए जा रहे हैं, तो आगे कुछ समय बाद आप उस बिल्डिंग से क्या एक्सपेक्ट करेंगे? आपका जवाब अगर यह है कि वो बिल्डिंग तो कोलैप्स हो जाएगा, तो आपका जवाब बिल्कुल सही है। और अगर आप ये सोचते हैं कि इसका आज के वीडियो से क्या संबंध है, तो मैं आपको बताऊं कि जैसे एक बिल्डिंग की सबसे मजबूत इकाइयों में से एक उनका छड़, उनका सरिया होता है, वैसे ही अगर हम अपने बारे में बात करें, चाहे किसी भी एज ग्रुप के बारे में बात कर रहे हो, चाहे वो छोटे इन्फेंट हो, चाहे वो बच्चे हो, आप हो या कोई बुजुर्ग व्यक्ति हो, हमारे इस घर का जो मतलब है वह हमारा शरीर, और हमारे शरीर को जो आधारभूत ढांचा यानी कि मजबूती प्रोवाइड करता है वह है आपके बोन्स, हड्डियां। लेकिन अगर हड्डियां ही कमजोर होंगी तो फिर सोचिए इतना बड़ा बिल्डिंग कैसे कोलैप्स नहीं हो पाएगा, वो तो जल्दी ही कोलैप्स हो जाएगा। तो जिस तरीके से एक घर के लिए छड़ का होना, मजबूत होना बहुत जरूरी है, इसी तरीके से आपके शरीर की सारी एक्टिविटी को पूरा करने के लिए आपके शरीर का छड़ यानी कि हड्डियों का मजबूत होना आवश्यक है। फिर आप सोचते हैं कि हड्डियों के मजबूत करने के लिए तो हम calcium का काफी अच्छा सोर्स यूज करते हैं। अगर ऐसा है तो बिल्कुल सही है और आपको ये करना ही चाहिए। लेकिन अगर आप ध्यान दें तो आज के दिन में जहां जहां पे हम calcium के ऊपर डिपेंड करते हैं, calcium के सोर्स जिसको हम मानते हैं, जैसे दूध, दही, मछली, अंडे एटसेट्रा एटसेट्रा, लेकिन क्या ये सही मात्रा में आपको वो आवश्यक चीजों को पूरा कर पा रहे हैं जिसकी आवश्यकता है? और मान भी लेता हूं कि अगर आप दूध भी अच्छे बच्चे को दे रहे हैं, पनीर, मछली, अंडे जो भी आप यूज कर सकते हैं calcium के लिए वो सब दे रहे हैं, तो क्या गारंटी है कि ये जो calcium है वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो पा रहा है? क्योंकि calcium के एब्जॉर्ब होने के लिए Vitamin D3 एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है और ये भगवान के द्वारा, प्रकृति के द्वारा कह सकते हैं, नेचर के द्वारा फ्री ऑफ कॉस्ट हमको सनलाइट से मिलता है। लेकिन सनलाइट में हम कितने ज़्यादा देर तक एक्सपोज होते हैं, और आज के सनलाइट में काफ़ी ज़्यादा यूवी रेज भी होती है, तो वो हार्मफुल इफेक्ट भी प्रोड्यूस करता है। तो कुल मिलाकर के या तो डाइट की कमी की वजह से, या तो एक्सपोजर की कमी की वजह से, या कोई और एब्जॉर्प्शन ना हो पाने के कारण से आपको सही मात्रा में calcium नहीं मिल पाता। इस calcium को पूरा करने के आपके पास दो ऑप्शन और बच जाते हैं। या तो आप आर्टिफिशियल सोर्स से calcium कर लीजिए, जैसे कि इस तरह की मेडिसिन लीजिए, या तो फिर आप अपने डाइट और अपने हेल्थ के लिए कॉन्शियस हो जाइए और सही समय पे हर एक चीज़ को मैनेज करना स्टार्ट कर दीजिए।
लेकिन दूसरा ऑप्शन सही होते हुए भी पूरा नहीं हो पाता, क्योंकि आज की जिंदगी भागती दौड़ती जिंदगी है। यहाँ पे एक कहानी है ना, भागती दौड़ती जिंदगी है, थकना मना है, मतलब इतना काम करना है कि आप थक भी नहीं सकते और थकना मना है, इसके लिए आपको जरूरी है कि हर वही चीजें यूज करें जो कि आपको थकने से रोक सके। तो इस भाग दौड़ की जिंदगी में हमारे पास ना सही समय है, ना सही खुराक है, ना प्योर क्वालिटी की चीजें हमको अच्छे से मिल पाती हैं। तो हमको ऑप्शनल में इस तरह के जो सप्लीमेंट्स हैं उनको लेना पड़ता है डॉक्टर की सलाह पर। ये जो सप्लीमेंट है वो अपनी भूमिका अच्छे से निभाते हैं। चलिए अब हम बात करना शुरू करते हैं हमारे आज के प्रोडक्ट के ब्रांड नेम, उनके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट, उनका कंसंट्रेशन, उनका इंडिकेशन, इन सब के बारे में। सबसे पहले मैं आपको आज के जो ब्रांड नेम है उसके बारे में बता दूं। इसका जो नाम है वह है Calcimax Suspension. Calcimax में नाम से ही समझ में आ रहा है, कैल्सी यानी कि calcium. तो Calcimax Suspension बनाने वाली जो कंपनी है वह है मेयर वाइटा बायोटिक्स, और ये काफी अच्छी well known well standard company में से एक है फार्मास्यूटिकल के फील्ड में। आखिर इस Calcimax में किन किन चीजों को ध्यान में रख करके ऐड किया गया, यानी कि इसके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट क्या क्या हैं। इसमें मुख्य रूप से आपको calcium, मैग्नीशियम, Zinc और Vitamin D3 का एक प्रॉपर कॉम्बिनेशन मिलेगा। तो आखिर calcium, मैग्नीशियम, Zinc ये और Vitamin D3 क्या एक जैसा काम करते हैं? इनके काम करने का जो पर्पस है, मोटिव है, वो क्या है और क्यों इस तरह के कॉम्बिनेशन को हम इसमें देते हैं? भाई अगर आपको calcium की कमी है तो सीधा calcium ही दे दीजिए ना, बाकी चीजों को देने की क्या जरूरत है। तो सिंपल सा लॉजिक है, calcium को एब्जॉर्ब होने के लिए इस तरह की चीजों की आवश्यकता होती है, Vitamin D3 की आवश्यकता होती है, तो उनको आपको देना जरूरी है, वरना वो किसी फायदे के नहीं रहेंगे। जिस तरीके से ऐसा बोला जा सकता है कि सामने आपने खाना रख दिया किसी भूखे व्यक्ति के सामने, लेकिन उसके हाथ पैर आपने बांध दिए, तो वो खाना किसी काम का नहीं है। खाने को खाने के लिए हाथ का मूव करना और जाना जरूरी है। इसी तरीके से calcium भले आप किसी भी सोर्स से ले लें, लेकिन calcium जब आपके पेट में जाएगा तो पेट में जाना ही सब कुछ नहीं होता, उसका एब्जॉर्ब होकर के ब्लड में जाना जरूरी होता है। और इस पूरे प्रोसेस को मदद करने का काम करते हैं आपके ये ingredient including vitamin D3। तो ये तीनों की आवश्यकता होती है। चलिए मैं आपको एक इंडिकेशन बता दूं जो इस बॉक्स के साइड में लिखा हुआ है, अगर आप चाहें तो इसे देख सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। इस पर लिखा हुआ है कि जो calcium है हमारे बॉडी के ग्रोथ के लिए, बोन के प्रॉपर डेवलपमेंट, उनकी स्ट्रेंथनिंग के लिए बहुत ही अधिक अच्छे मात्रा में आवश्यक है। क्योंकि आज के डेट में ये calcium इतना इंपॉर्टेंट है कि बच्चों से लेकर के बुजुर्गों और आप युवावस्था से लेकर के प्रेगनेंसी, इवन लैक्टेटिंग वुमन जो फीडिंग करा रही है, उन सब के लिए बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि calcium is very very essential for the growth of bone. अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपका calcium आपके लिए, आपके बैकबोन के लिए, डेवलपिंग बच्चे के लिए भी जरूरी है। अगर आप फीडिंग करा रही हैं तो मिल्क से calcium आपका जा रहा है, उस calcium को सप्लीमेंट करने के लिए इस तरह के लेने पड़ेंगे। बुजुर्गों में खास करके जब डीके होना शुरू होता है, हड्डियां कमजोर होने लगती हैं, फ्रजाइल होने लगती हैं, ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम होती रहती है, स्पॉन्जीनेस बनने लगता है, तब भी आपको अपने बोन को मजबूत करने की आवश्यकता है। और इस बीच में छूट गए आप और मैं, यंग। तो हम और आप दोनों में डिफरेंस ये रहता है कि आप मेल हैं या फीमेल हैं। जनरली फीमेल में मेंस्ट्रुअल साइकिल्स की वजह से और भी बॉडी के डेवलपमेंट की वजह से उनकी हड्डियाँ थोड़ी सी जल्दी कमजोर होती हैं, तो उनको भी एक सर्टेन एज के बाद डॉक्टर इस तरह के calcium सप्लीमेंट की सलाह देते हैं। तो कुल मिलाकर के सभी के लिए ये आवश्यक है। तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है कितनी क्वांटिटी में हमको चाहिए रहता है, हमको कितना नहीं मिल पाता, वो सब आप पढ़ सकते हैं, आपको नॉलेज जरूर मिलेगा। अब हम इसमें बात करते हैं कि आखिर इस सिरप में कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट कितनी मात्रा में रखे गए हैं। यहां पे जो आपका ईच 5 एम एल, अगर आप इस सिरप का 5 एम एल निकालते हैं तो प्रति 5 एम एल के हिसाब से आपको मिलेगा calcium carbonate Indian pharmacopoeia के गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली 625 एम जी। अब मैं हर बार यही कहता हूं कि आईपी, बीपी, यूएसपी ये सब स्टैंडर्ड फार्माकोपिया के एब्रीवेटेड वर्जन है। IP stands for Indian pharmacopoeia, BP stand for British pharmacopoeia and USP stand for United State pharmacopoeia. हर एक कंट्री अपने हिसाब से कुछ प्रोटोकॉल बनाती है ताकि दवाई बनाने वाली कंपनी उस प्रोटोकॉल को फॉलो करके उस कंट्री के रेस्पेक्ट में हर चीजों को बना करके आपको दे दे। तो इसका कंसंट्रेशन मैंने आपको बताया, which is equivalent to elemental calcium 250 mg। उसके बाद जो हमारा अगला कॉन्स्टिट्यूएंट है वह है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड इंडियन फार्माकोपिया के गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली इसका जो कंसंट्रेशन है वह है 180 mg। इसके बाद हम बात करते हैं zinc gluconate United State of pharmacopoeia, जो यूएसपी में बोल रहा था वहां पे आ गया। यूएसपी के अकॉर्डिंगली यह आपका 14 मिलीग्राम। इसके बाद आप which is equivalent to zinc 2 mg। उसके बाद है vitamin D3 Indian pharmacopoeia के गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली इसका जो कंसंट्रेशन है वह है 200 इंटरनेशनल यूनिट, जिसे हम शॉर्ट में आईयू कहते हैं। बाकी approved overdose of vitamin has been added, यानी कि कुछ मात्रा में अधिक विटामिन इसमें ऐड किए गए हैं क्योंकि वे समय के साथ साथ डिके हो जाते हैं। बाकी फ्लेवर्ड बेस है वो क्वांटिटी सफिशिएंट है। फ्लेवर्ड बेस यानी कि एक फ्लेवर डाला गया है इस सिरप में ताकि हर एक एज ग्रुप, क्योंकि इसमें बच्चे भी इन्वॉल्व हैं, वो आराम से ले सकते हैं। हम डोज के बारे में बात तब तक नहीं करते जब तक वो डोज खुद आपके प्रोडक्ट में ओपनली डिस्क्लोज नहीं हुआ होता है। तो तो यहाँ पे ये जो Calcimax का सिरप है इसमें डोज लिखा हुआ है, इसमें इन्फेंट के लिए यानी कि नवजात बच्चों के लिए लिखा है as per the prescription of the physician, यानी कि डॉक्टर के सलाह के अनुसार। अगर आप बात करते हैं चिल्ड्रन की तो उनको आधा से एक टीस्पून यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 2.5 ml से लेकर के 5 ml दिन में दो बार देना चाहिए। अगर आप बात करते हैं एडल्ट की तो उनको 5 ml से 10 ml दिन में दो बार देना चाहिए। और, और एज प्रिस्क्राइब्ड द physician, जैसा या तो फिर आपके डॉक्टर ने जैसा प्रिस्क्राइब किया होगा उसी के अकॉर्डिंगली आपको देते रहना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं <coughs> सॉरी, अब हम बात कर लेते हैं इंडिविजुअल कंपोनेंट के कुछ खास काम करने के तरीके। पहला जो आपका कॉन्स्टिट्यूएंट है वह है calcium. तो calcium एक ऐसा एलिमेंट है जो कि आपके बोन के proper growth, proper nourishment, proper strongness, उनके कंडेंसेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। तो इससे आपकी हड्डियां मजबूत होती हैं। मैग्नीशियम के बारे में अगर आप बात करेंगे तो मैग्नीशियम जो है नर्व के प्रॉपर हेल्थ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नर्व को नरिश करता है, उनके proper flow of the message electrical form में इसको कैरी फॉरवर्ड करने में मदद करता है, क्योंकि नसें ही हैं जो सब कुछ हमको लेकर के जाती रहती हैं। तो यह आपके नर्व के लिए, नसों के लिए, दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो अगला कॉन्स्टिट्यूएंट है वह है Zinc. Zinc एक ऐसा एलिमेंट है जो आपके बॉडी में भले ही कम मात्रा में आवश्यकता होती है, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। These are the just minerals. इनका जो महत्वपूर्ण काम है वह है आपके बॉडी के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना। कोविड नाइन्टीन का केस अगर याद होगा आपको, तो कई सारे ऐसे ऐसे मेडिसिन प्रिस्क्राइब किए जाने लगे थे जिनमें Zinc महत्वपूर्ण एलिमेंट के रूप में था, क्योंकि यह आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करता था। तो zinc is use for enhance the immunity of particular person. इसके बाद इसमें कॉन्स्टिट्यूएंट है Vitamin D3। तो ये और बाकी जो मैंने पहले बताए हैं वो सब calcium के एब्जॉर्प्शन को फैसिलिटेट करने में मदद करते हैं। Calcium आप तो ले रहे हैं, किसी न किसी फॉर्म में ले रहे हैं, दूध, मछली, अंडे या कोई भी अलग फॉर्म में आप ले रहे हो, तो वो calcium भले आपके शरीर तक पहुंच रहा हो, शरीर मतलब पेट तक पहुंच रहा हो, लेकिन बहुत कम मात्रा में वो आपके बॉडी के असली पार्ट यानी कि ब्लड तक पहुंचता है। तो इनको पहुंचाने के लिए, इनको एब्जॉर्ब कराने के लिए Vitamin D3 बहुत महत्वपूर्ण पार्ट प्ले करता है। तो ये Vitamin D3 का काम है। और इस तरीके से ये सारे कॉन्स्टिट्यूएंट calcium, मैग्नीशियम, Zinc और Vitamin D3 कंप्लीट एक साथ मिलकर के Calcimax syrup के रूप में आपके बोन के ग्रोथ के लिए, आपकी इम्यूनिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपके डॉक्टर ने आपको ये सलाह दिया है तो उसी सलाह के अकॉर्डिंग ले, ले लें, या तो फिर आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें कि आपको किस तरीके के डोज की आवश्यकता है या आपके बॉडी में calcium के लेवल कितना है, उसी के हिसाब से आप डोज प्रीफर करिएगा। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।